नमस्कार मित्रों, आज नया साल है, साल का पहला दिन है 2021 का पहला दिन है। तो सबसे पहले आप सबको हैप्पी न्यू ईयर, नए साल की बहुत बहुत शुभकामनाएँ, नया साल मुबारक हो। नए साल में आप सभी को अच्छी सेहत मिले, अच्छा हेल्थ मिले, अच्छा वेल्थ मिले, आप सभी के घरों में सुख शांति समृद्धि आए, आपका तन भी स्वस्थ हो, आपका मन भी स्वस्थ हो और आप लोग अपना धन भी स्वस्थ तरीके से कमाएं और आपके संबंधों में भी मिठास हो। तो नया साल हम लोग आज मना रहे हैं, नए साल की हमने बधाई भी दी, लेकिन हम लोग अपने पुराने साल को भी नहीं भूले हैं। पिछले पुराने साल में 2020 में बहुत लोगों को बहुत तकलीफ़ें हुई, लेकिन इस परिस्थिति में भी कुछ कुछ ऐसे लोग थे जिन्हें उसमें भी बरकत मिली, बढ़ोतरी मिली, प्रचुरता मिली। उन्हीं में से मैं भी एक हूँ। तो मेरे लिए 2020 का साल बहुत ही अच्छा रहा, इसलिए मैं 2020 साल का आभार मानता हूँ। जिस तरह हम अपने बुजुर्गों को, अपने पुराने लोगों को या हमारे घर में से जो स्वर्गवासी हो गए उनको भूलते नहीं, उनका आभार जताते हैं, उसी तरह मैं 2020 साल को भी याद कर रहा हूँ। 2020 का साल मेरे लिए ज़िंदगी का सबसे अच्छा साल रहा। जो मान सम्मान, इज्जत, प्रतिष्ठा, रुपया पैसा, धन दौलत मैंने पिछले 30 सालों में नहीं कमाया था, वह 2020 में कमाया। 2020 का साल जब शुरू हुआ तब मुझे ये पता भी नहीं था कि ऐसा कुछ होगा। तब जब मैंने निर्णय लिया और जब कोरोना फैल ही रहा था, तब मैंने निर्णय किया लिया नहीं मुझे दवाखाना जाना है। और यह निर्णय सिर्फ इसने नहीं लिया कि मुझे पैसा कमाना है, मैंने यह निर्णय लिया कि आज तक मैं पैसा कमाने जाता था, मरीजों का बैठ के इंतज़ार करता था, आज मरीजों को मेरी ज़रूरत है, इसलिए मुझे दवाखाना जाना चाहिए। सिर्फ एक उद्देश्य था कि अपने पेशे की इज्जत रहनी चाहिए, अपने पेशे की लाज रहनी चाहिए, और उस कारण मैं दवा खाने आया। उस कारण उस दवा खाने में से मुझे मार्च, अप्रैल, मई, जून, तीन चार महीने में इतने मरीज़ देखे, इतने पैसे कमाए, जितने मैं साल भर में कमाता था उतना मैंने तीन महीने में कमाए। यह कहने में मुझे कोई हर्ज नहीं है।
लोगों के बीच में खूब मान बढ़ा, खूब इज़्ज़त बढ़ा। मैंने जो कभी किसी डॉक्टर को न मिलते हुए देखा था कि किसी डॉक्टर का जुलूस निकाला जाए, उस पर फूलों की वर्षा की जाए, वह भी मुझे मिला। इसलिए मैं 2020 साल का बहुत बहुत आभारी है। 2020 ने मुझे बहुत कुछ दे के गया। मुझे पता चला कि मेरे अंदर अद्भुत साहस है। हा? अपनी इम्यूनिटी बढ़कर बीमारी से लड़ा जा सकता है। कोरोना को मैंने अन्य बीमारियों की तरह लिया, जैसे अन्य संक्रामक बीमारी होती है, वैसे भी मैंने इसे लिया कि जिस तरह अगर दवा खाने में रह के मुझे अन्य बीमारियाँ पकड़ सकती हैं, उसी तरह कोरोना भी है, इससे ज़्यादा मैंने उसको अहमियत न दी। और वह मेरे ऊपर लागू भी हुआ। मुझे एक दिन न सर्दी हुई, न खांसी हुई, न बुखार हुआ, मेरा समय निकल गया। मुझे ये पता चला कि इम्यूनिटी क्या होता है, व्यायाम करना क्या होता है। कोरोना से लाभ हुआ कि मैं रोज़ चलने लगा, रोज़ मैं व्यायाम करने लगा, अच्छी चीज़ें खाने लगा, अच्छी नींद लेने लगा, अपने वज़न पर ध्यान देने लगा। इस तरह मैं अच्छी अच्छी आदतें सीख गया। ये मुझे कोरोना में लाभ हुआ। 2000 सीप में मैंने ये जाना कि सिर्फ़ मुझे ही मरीज़ की ज़रूरत नहीं है, मरीजों को भी मेरी ज़रूरत है। एक दूसरे को हम ज़रूरत है, एक दूसरे के बिना जी नहीं सकते। इसलिए जब उनकी ज़रूरत है तो मुझे रहना चाहिए। और सिर्फ़ मैंने पैसा ही नहीं कमाया, मैंने दुआ भी 2020 साल में बहुत कमाई। लोग इतने तरह से इतनी तरह के आशीर्वाद दे के गए कि मैं, मेरे सब रुके हुए काम हो गए। उस दौरान मेरी बेटी की शादी हो गई। मैंने मेरी बेटी की शादी खुश है, मेरा बेटा एमएस हो गया, आज वह ऊपर सुपर स्पेशलाइजेशन कर रहा है, फेलोशिप करने चित्रकूट चला गया है। मैं अपने आप को बहुत धन्य समझने लगा, सिर्फ़ सिर्फ़ 2020 की बदौलत। 2020 में पता नहीं क्या चमत्कार मेरे जीवन में होना था, वह सब चमत्कार हुआ। बहुत ध्यान दिया, मेहनत करने लगा, नाचने, म्यूज़िक लगा के नाचा करता था, दौड़ा करता था, योगासन करता था, अच्छी चीज़ें खाता था। मुझे लगता था कि मेरी तबीयत बहुत अच्छी थी। इसी चक्कर में एक दिन मैंने अपने हार्ट की एंजियोग्राफी करा ली कि चलो देखते हैं क्या है। और जब एंजियोग्राफी कराया तो देखा मेरे हार्ट में 90 परसेंट ब्लॉकेज है, जो एलएडी एलएडी कहते हैं। एलएडी ब्रांच जो होती है कोरोनरी आर्टरी की, उसमें 90 परसेंट ब्लॉकेज है। और मुझे कुछ पता ही नहीं चल रहा था, मैं रोज़ चल रहा था, रोज़ मेहनत कर रहा था, रोज़ खुश था। मैंने एक दो कार्डियोलॉजिस्ट को दिखाया, कार्डियोलॉजिस्ट ने कहा कि आप एंजियोप्लास्टी करा लो। लेकिन मैंने अपने मन से अपने अंतर मन की आवाज़ सुनी और मैं कहा कि नहीं, मैं अपने आप ही अपने आप को ठीक कर लूँगा। आज इस बात को छः महीना हुआ, जून में मुझे पता चला कि मेरे हार्ट में ब्लॉकेज है। मैंने अपने खान पान पे सुधार करने का था। मैंने ई ई सी पी नाम का एक ट्रीटमेंट लिया जिसमें पैरों पे कप बाँध करके कि ब्लॉकेज खुलती है, चिलेशन थेरेपी लिया और खाने पाने पीने में बहुत परिवर्तन किया। इसकी वजह से मैं एकदम ठीक हूँ, मुझे तब भी कुछ प्रॉब्लम नहीं था, अब भी प्रॉब्लम नहीं है। अब मैं सोचता हूँ कि एक बार मैं फिर से एंजियोग्राफी करा के देखूँ कि मेरी हालत क्या है। तो 2020 को मैं इसलिए धन्यवाद देता हूँ, भले मुझे एंजियोग्राफी में ब्लॉकेज मिला, लेकिन मैं अपने आप कराया, ब्लॉकेज को चेक कराया और मुझे मालूम पड़ा मैं प्रिकॉशन ले सकता हूँ। ये भी तो हो सकता था कि मुझे हार्ट अटैक आए और बैठे बैठे जगह पे ही राम नाम सत्य हो जाए। तो 2020 में मुझे पता चला कि मेरे हार्ट में ब्लॉकेज है, भले मैं अपने आप को तंदुरुस्त मान रहा हूँ, स्वस्थ मान रहा हूँ, लेकिन हार्ट में ब्लॉकेज है। तो 2020 मेरे लिए बहुत अच्छा गया। तो हे 2020, आप जो भी हो, आप जैसे भी थे, आपने बहुतों को बहुत तकलीफ दी, लेकिन मेरे लिए आप बहुत अच्छे रहे। तो कुल मिला के मेरे कहने का सार ये है कि आप परिस्थिति को किस तरह लेते हो। परिस्थिति को आप जिस तरह लोगे, आप परिस्थिति को बुरा समझोगे तो बुरा होगा, परिस्थिति को अच्छा समझोगे तो अच्छा होगा। अच्छी परिस्थिति हर बुरे उसमें खोज लेने से आपका समय बदल जाता है। आज 2021 आ गया है। 2021 में लोग नए नए रेजोल्यूशन लेते हैं। पिछला रेजोल्यूशन मेरा कामयाब रहा। अब इस साल के रेजोल्यूशन में मुझे लगता है कि मुझे थोड़ा कम खाना चाहिए, मैं ज़्यादा खाता हूँ। खाने पे मुझे ध्यान देना है कि मुझे कम खाना है। और कुछ चीज़ें हैं मैं सोच रहा हूँ जो बताता हूँ कि मुझे इस नए साल में क्या-क्या करना है। पिछले साल में मैंने देखा कि मेरे बहुत से मरीज, मरीजों के रिश्तेदार, मेरे कुछ जान पहचान के रिश्तेदार, जिनके लोग गुजर गए, आज लोग दुखी हैं, उनके बारे में बात करते हैं, चर्चा करते हैं कि वो बहुत अच्छे थे, वो बहुत प्यारे थे, वो हमारे लिए बहुत अच्छे थे, मैं उनके लिए कुछ कर नहीं पाया। तो उस चीज़ से मैंने ये सीख लिया कि 2021 में मैं अपने नियर एंड डियर सबका ख्याल रखूँगा, सबके हालचाल लूँगा और सबको बताऊँगा कि मैं तुम्हें कितना प्यार करता हूँ, तुम मेरे लिए कितने इम्पोर्टेंट हो, क्योंकि बाद में पछताने से कुछ फ़ायदा नहीं होता है। ज़िंदगी थोड़े दिन के लिए है, हम लोग थोड़े दिन के लिए आए हैं, कब हम चले जाएं कुछ पता नहीं।
अगर मुझे नहीं हार्ट अटैक का पता होता तो हो सकता है मैं भी चला गया होता। तो इसलिए जो भी अपने नियर एंड डियर हैं, जिनसे हम प्यार करते हैं, उनके लिए हम जताएँ कि हम तुम्हें प्यार करते हैं, तुम हमारे लिए इम्पोर्टेंट हो, हम तुम्हारी इज़्ज़त करते हैं। और अपनी जो इच्छाएँ जो इच्छाएँ मन में रह गई हैं, उसके ऊपर काम करें, उसके ऊपर मेहनत करें। काम करने से, मेहनत करने से और कोई चीज़ अच्छी तरह दिल से चाहने से पूरी कायनात पीछे पड़ जाती है कि आपको आपकी चाही हुई चीज़ मिल जाए। लेकिन इतना करने के बाद भी अगर कोई चीज़ नहीं मिलेगी तो ये हम सोचेंगे कि अभी हमें उसकी ज़रूरत नहीं है, इसलिए ईश्वर नहीं दे रहा है। और मन में ये विश्वास रखें कि जब हमें ज़रूरत होगी तो ईश्वर हमें ज़रूर देगा। और ज़िंदगी में हम दूसरों को तो प्यार करते हैं, लेकिन हम अपने आप को भी अब प्यार करना सीखें। अपने आप को प्यार करने का मतलब है कि हमें अपनी जो ज़रूरत हो उस पर भी ध्यान दो। सबसे बड़ी ज़रूरत है हमें अच्छे हेल्थ की। तो अच्छे हेल्थ के लिए मेहनत तो करना ही है, अच्छा खान पीन भी रखना है, अपने मन को भी अच्छा रखना है। अपने जब मन को हम अच्छा रखेंगे तभी हमारा तन भी अच्छा रह पाएगा, तभी हमारा जब तन भी अच्छा रहेगा तो हम धन भी अच्छे से कमा पाएँगे और हमारा स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा। क्योंकि जो कुछ भी दुनिया में है, जो कुछ भी पाने का साधन है, ये शरीर है। तो इस शरीर का ख्याल सबसे पहले करना है। तो सबसे ऊपर सबसे पहले कहाँ देना है? अपने ऊपर ध्यान देना है। अपने फिर उसके बाद अपने परिचितों पे ध्यान देना है। सिर्फ इंसान अकेला जी सकता है, लेकिन अगर उसे आनंदित रहना है तो उसके बगल बगल उसके परिचित होने चाहिए, उसके रिश्तेदार होना चाहिए, उसके लोग होना चाहिए, उन लोगों के चेहरे पे हँसी होना चाहिए। तो इस नए साल में मैं कोशिश करूँगा कि मेरे कारण मेरे रिश्तेदार, मेरे परिचित, मेरे दोस्त, उनके चेहरे पे हँसी आए, उनके चेहरे पे खुशी आए, उनके चेहरे पे आनंद आए, उनको ये लगे कि इनके कारण मुझे सुख है। ये मेरे नए साल का एक नया रेजोल्यूशन है और इसीलिए मैं अपने ऊपर काम करूँगा। मैं अपने फैमिली को इम्पोर्टेंट दूँगा। फैमिली बहुत इम्पोर्टेंट है। दुनिया में हमारे पास कितने लोग भी हैं, बहुत से मित्र होते हैं, बहुत से रिश्तेदार होते हैं, मित्रों की संख्या होती है, सवेरे घूमने जाओ, वहाँ मित्र हो जाते हैं, दवा खाने पे आओ, वहाँ मित्र हो जाते हैं, कहीं किसी रिश्तेदार की शादी में चले जाओ, वहाँ मित्र होते हैं। मित्र तो बहुत रहते हैं, लेकिन परिवार जो होता है ना, परिवार से बढ़ के कुछ नहीं होता है। आप अगर परिवार, मित्रों को खुश रखते हैं और आपका परिवार दुखी है तो समझ लो आपने कुछ नहीं किया। इसलिए आपको अपने परिवार को सुखी रखना है। मैं भी अपने परिवार को सुखी रखूँगा, अपने माइंड के ऊपर ध्यान दूँगा, अपने मन के ऊपर ध्यान दूँगा। क्योंकि हम कहते हैं ना, मन मन मतलब क्या मूड? हम कहते हैं कि हमारा आज मूड अच्छा नहीं है, मन अच्छा नहीं है मतलब मूड अच्छा नहीं है। तो अपने मूड को हमेशा अच्छा रखने की कोशिश करूँगा, अपने मन में हमेशा सकारात्मक बातें ही डालूँगा, सकारात्मक अच्छी बातें डालूँगा, अच्छी बातें सोचूँगा, तो मेरा दिमाग, मेरा मूड वैसे ही काम करेगा। और ये जग की सच्चाई है कि जो हम सोचते हैं, जो हम बोलते हैं, जो करते हैं, वही होता है। हम क्या हैं, हम अपने बारे में क्या सोचते हैं, वही होता है। तो अब इस साल मैं अपने माइंड के ऊपर बहुत ही काम करूँगा, अपने मन के ऊपर काम करूँगा और अपनी हॉबी ज़िंदगी में कमाने के चक्कर में, परिवार बाल बच्चों के चक्कर में, पढ़ने के चक्कर में बहुत सी हॉबी आदमी के अंदर रहती है, वो कर नहीं पाता। मेरी भी हॉबी एक थी घूमने की, लेकिन इस दवा खाने में, इस पैसे की कमाने के चक्कर में, जिसको बोलते हैं नब्बे का चक्कर, नब्बे को सौ रुपये कैसे बना लो, उस चक्कर में इस हॉबी से मैं दूर रहा। अब मैं घूमूँगा, टहलूँगा, अपने काम और अपने घूमने टहलने में बैलेंस भी बना के रखूँगा। इस तरह मैं अपने आप को भी खुश रख पाऊँगा, अपने परिवार को भी खुश रख पाऊँगा और अपने दवाखाने पे अपने मरीजों के साथ भी न्याय कर पाऊँगा और ईश्वर पर भरोसा रखूँगा, ईश्वर को हमेशा याद करूँगा। सिर्फ मुसीबत में ही नहीं याद करूँगा, सुख में भी याद करूँगा, क्योंकि इस जो कुछ भी आज दिया है उस ईश्वर ने ही दिया है। हम क्या लेके आए थे? दुनिया का एक नियम है कि आपको कुछ अलग से नहीं मिलता है, आप जो देते हो वही मिलता है। तो आपके पास जो है ना, वो समझ लो आपने कभी ना कभी दिया है। हम हिंदू हैं, हम मानते हैं कि हमने इस जन्म में नहीं, अगर हमने अगले जन्म में भी कुछ अच्छा किया है तो हमें इस जन्म में मिलेगा। अगले जन्म में अगर हमने बुरा किया है तो इस जन्म में भी हमको बुरा मिलेगा। इसलिए इस समय हम अच्छा ही करेंगे, क्योंकि अच्छा करेंगे तो अच्छा मिलेगा। और हो सकता है न इस जन्म में मिले, हमें अगले जन्म में भी मिलेगा। तो हम आज से अच्छा अच्छा ही करने का प्रयत्न करेंगे, ईश्वर को याद करेंगे, क्योंकि ईश्वर को जब भी हम याद करते हैं तो हमारे अंदर पॉजिटिविटी आती है, हमारे अंदर उत्साह आता है, जोश आता है। हम्म? ईश्वर का आभार फिर से मान के मैं अपनी बात यहीं पे ख़त्म करना चाहूँगा, क्योंकि 2020 ने जो सिखाया, कितने लोगों को कितनी तकलीफ़ें हुई, कितने लोगों ने अपने प्राण गंवाए, कितने लोगों की नौकरी गई, कितने लोगों के धंधे गए, उस हिसाब से तो ईश्वर ने हम लोगों को बहुत अच्छा रखा, कम से कम खाने को तो नहीं तकलीफ़ हुआ। तो हम उस ईश्वर का धन्यवाद करते हैं और ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि हे ईश्वर, जो तूने मुझे सब कुछ दिया है वही तू सबको दे। मैं उससे बढ़ के कहता हूँ, ईश्वर जो जो चाहता है वह उसको दे, क्योंकि यही तो राज है। हम जो दूसरों के लिए चाहेंगे वही हमें मिलेगा। दूसरों के लिए धन चाहेंगे धन मिलेगा, दूसरों के लिए प्रेम चाहेंगे प्रेम मिलेगा, दूसरों से प्रेम करेंगे प्रेम मिलेगा। तो यह नया साल मेरा बहुत ही अच्छा जाने वाला है। आप सबका भी अच्छा साल जाए। मैं अपनी बातें बीच बीच में शेयर करता हूँ क्योंकि अच्छा लगता है। हो सकता है कि इसको सुन के किसी और को भी अच्छा लगे, किसी के जीवन में और भी परिवर्तन हो जाए। मैं कोई गुरु नहीं, कोई आध्यात्मिक गुरु नहीं, बस ज़िंदगी से सीख रहा हूँ। ज़िंदगी अपने आप सिखाते जा रही है, समय के हिसाब से सिखाते जा रही है। पहले मैं बहुत जिद्दी था, जिद करता था, अब मैंने अपनी जिद छोड़ दी है। सबको उसकी ज़िंदगी जीने का हक है, सबको अपनी ज़िंदगी जीने का मैंने हक दे दिया है, आज़ादी दे दी है, और सब लोगों ने मुझे भी आज़ादी दी है। जो मैं दूंगा वही पाऊंगा। इससे ज़्यादा अब मैं कुछ नहीं कहूँगा। यह साल आपके लिए बहुत अच्छा हो, आप लोग खुश रहो, आनंद रहो, प्रसन्न रहो, घर में सुख हो, शांति हो, बरकत हो, बढ़त हो, हर चीज़ प्रचुरता में रहे, किसी चीज़ की कमी ना हो। हम लोग आए ही हैं इस धरती पे कि हमारे पास खूब पैसे हों, हम खूब आनंद में रहें, हम खुश रहें। हम लोगों ने अपने जीवन को दुखी बना लिया है। अगर हम दूसरों का जीवन सुखी करने जाएंगे तो हमारे जीवन में भी सुख जरूर आएगा। धन्यवाद, धन्यवाद, नमस्कार।